आज हम बनाएँगे अमरूद की बहुत ही झटपट बनने वाली एकदम चटपटी मज़ेदार रेसिपी। आपको बहुत अच्छी लगेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमें लेना होगा अमरूद, लेकिन हमें पका हुआ अमरूद नहीं, थोड़े से कच्चे अमरूद की ज़रूरत है। यानी कि जो हरा वाला अमरूद होता है ना, वो होना चाहिए। और अमरूद एकदम सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा टाइट होना चाहिए, क्योंकि जो हरा वाला अमरूद है इसमें बहुत ज़्यादा मिठास नहीं होती है जितनी कि सॉफ्ट अमरूद में होती है। अब हम क्या करेंगे, एक हम कद्दूकस लेंगे और कद्दूकस की मदद से हम अमरूद को कद्दूकस करेंगे। लेकिन ये जो अंदर का पार्ट है जिसमें बीज होते हैं या जो वाइट वाला पार्ट है, आपको वो नहीं लेना है, केवल आपको ग्रीन वाला पार्ट ही कद्दूकस करना है। तो आप देख सकते हैं वाइट वाला पोर्शन दिखने लगा है, तो इसको हम अलग दूसरी जगह से कद्दूकस करना स्टार्ट कर देंगे। इसी तरह से हम घुमाते हुए अमरूद को चारों तरफ से कद्दूकस कर लेते हैं। तो हमने पूरे अमरूद को कद्दूकस कर लिया है और इसके जो अंदर का वाइट पोर्शन है, जो बीज वाला पोर्शन है, उसको हमने छोड़ दिया है। तो इसे आप खा भी सकते हैं या अदर रेसिपी में चटनी वगैरह में इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो अमरूद का ग्रीन पोर्शन हमें मिल गया है, इसी का हमें इस्तेमाल करना है। इसका जो टेस्ट है काफ़ी अच्छा लगता है, इसमें हल्की हल्की मिठास रहती है। अब हम अलग एक फैले मुँह का बर्तन ले लेंगे जिसमें हमें अच्छे से मिक्सिंग करते बन जाए। तो इस कद्दूकस किए हुए अमरूद को हम इसमें डाल देंगे। साथ में हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। एक हमने बड़े साइज़ का प्याज लिया है। तो यहाँ पर सब्जियों की कोई क्वांटिटी फिक्स नहीं है, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक हमने टमाटर लिया है, इसको भी हमने बारीक काट लिया है। साथ में हमने थोड़ा सा हरा धनिया लिया है और हरी मिर्च ली है। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। साथ में हम थोड़ा सा लगभग एक चौथाई चम्मच के करीब काला नमक भी इसमें डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच ही हम इसमें डालेंगे भुने हुए जीरे का पाउडर। साथ में इसमें थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर भी डाल देते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, बिल्कुल चुटकी भर ही। और सभी मसालों को हम पहले तो अच्छे से सब्जियों के साथ मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद यहाँ पर मैंने ली है लाई, जिसे आप मुरमुरे भी बोलते हैं। तो हमने यहाँ पर लगभग तीन कप के करीब मुरमुरे लिए हैं, तो मुरमुरे भी हम इसमें डाल देंगे। अब हम यहाँ पर लेंगे हरी चटनी। तो ये बिल्कुल बेसिक चटनी है, हरा धनिया, मिर्च और टमाटर, लहसुन वगैरह डाल करके घर पर बनी थी, मैंने वही चटनी ली है। और साथ में हम डाल देंगे आधा चम्मच अमचूर पाउडर। आप यहाँ पर नींबू के रस का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अमचूर पाउडर जो है अमरूद की मिठास को मेंटेन करेगा, इससे जो बहुत ज़्यादा मिठास नहीं रहेगी, हल्की हल्की मिठास रहेगी। तो यहाँ पर मैं bhelpuri बनाने वाली हूँ, आपने कई बार बनाई होगी लेकिन इस तरह से नहीं बनाई होगी। अब आप कहेंगे अमरूद डालने से कैसा bhelpuri का टेस्ट आएगा, बट बहुत अच्छा आएगा। इसमें ओवर मिठास नहीं लगेगी, हल्की हल्की मिठास रहेगी और हल्का हल्का अमरूद का टेस्ट आएगा, तो एकदम नया टेस्ट होगा, खाने में बहुत ही अच्छी लगेगी। साथ में हम इसमें लाल मिर्च पाउडर भी डाल देते हैं। तो आप यहाँ पर नींबू का रस अगर है, यानी कि नींबू है तो ज़रूर डाल दीजिएगा। फ़िलहाल आज मेरे पास नींबू नहीं था तो मैंने इसमें अमचूर पाउडर डाल दिया है।
तो ये लीजिए, रेडी हो चुकी है हमारी बहुत ही बढ़िया bhelpuri, बिल्कुल नए तरीके की, नए स्वाद की। तो आपने जब भी bhelpuri खाई होगी उसमें हल्की सी मिठास रहती है, तो ये अमरूद की जो मिठास है ये उसी को कवर करेगी। इसमें आपको अलग से मीठी चटनी या शुगर सिरप डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो लीजिए, तैयार है हमारी चटपटी तीखी अमरूद की bhelpuri भी आप इसको बोल सकते हैं। एकदम नए स्वाद में ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, फिर आपको बहुत अच्छी लगेगी। तो ऊपर से हम थोड़ा सा इसमें नमकीन डाल देते हैं ताकि और भी ज़्यादा इसका टेस्ट बढ़ जाए। तो आप भी इस तरह से अमरूद की bhelpuri ज़रूर बना करके देखिएगा, बहुत पसंद आएगी आपको। एकदम यूनिक रेसिपी है, आपने कभी नहीं बनाई होगी तो एक बार ट्राई करना तो बिल्कुल बनता है। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स कि आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें फेसबुक पेज पर फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।